नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जिन भाइयों को ये एपिसोड पसंद आ रहा है उनका धन्यवाद, और जिनको नहीं आ रहा है खास तौर पर उन सभी का धन्यवाद कि आप सब एक तरफा चीज देखने की कोशिश करते हो, लेकिन आपको वो चीजें नजर नहीं आती है, इसीलिए वो काम हम कर रहे हैं। चलिए आज भी हम वही काम करेंगे और आपको बताएंगे कि आखिर आज के इस एपिसोड में है क्या। कल के एपिसोड में आपने कहा कि जो चीजें ऊपर बताई गई थी वो अंदर नहीं बताई गई, तो कृपया करके दोबारा उसको सुनिएगा और मालूम होगा आपको कि हमने क्या बताया और क्या नहीं बताया। हाँ, ये चीज अलग है कि जो चीज आप सुनना चाहते हैं वो हमने नहीं बताई और ना ही हम वो कभी बताएंगे जो आप सुनना चाहते हो। आपको भी चारों वातावरण का वो हिस्सा सुनना चाहिए जिस हिस्से से आप अनजान हो। चलिए, बालोतरा में जो हुआ वो सबको पता है। बालोतरा में दान साहब के साथ जो घटना हुई उसके बाद में पूरे बाला-, बालोतरा, जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर शिव की जनता को पता है कि आखिर वहां हुआ क्या है। एक नेता की ताकत क्या होती है हम तो बता ही रहे हैं आपको, लेकिन एक नेता की ताकत यह होती है कि बहुत कम दिनों के अंदर, आपको पता है कितने दिन हुए हैं उस बातों को, बहुत कम दिनों के अंदर Ravindra Singh Bhati की त्वरित कार्यशैली, तत्परता और जिम्मेदारी के चलते पुलिस उस निर्णय तक पहुंच गई है कि आखिर वो घटना हुई कैसे। परिजन आ चुके हैं, परिजनों को यह है कि हमारे इस घटना का प्रकरण किससे जुड़ा हुआ है, कहां जाकर के ये अटकेगा, कौन भटकेगा, लेकिन इन सब के पीछे एक दीवार मौजूद है और उस दीवार का नाम Ravindra Singh Bhati है। जी हां, ये एक बहुत बड़ी शक्ति होती है उस परिवारजन के लिए जिस परिवारजन के किसी सदस्य पर किसी प्रकार का कोई भी आपातकालीन लग जाता है या चोट आ जाती है या प्रशासन का दबाव होता है या किसी अन्य व्यक्तियों की अननेसेसरी दुश्मनी का जायजा लिया जाता है। ऐसे में Ravindra Singh Bhati पीछे पिक्चर की तरह हिट है और एकदम फिट है कि वो किस भी, किसी भी वक्त आपके साथ अन्याय नहीं होने देंगे। ये परिवार को पता है, ये उन लोगों को पता है और यही कारण है कि इतने कम दिनों के अंदर इतना अच्छा निर्णय आ जाना ये कम से कम बताता है कि वहां का नेता, आप जिस नेता के बगल में बैठे हैं वो नेता आपका मजबूत है।
दान साहब वाले में पूरी दुनिया को खबर है, चल रहा है पूरा पता, पूरा प्रकरण आपको पता है, तो उस साइड से हट करके मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि उस प्रकरण तक पुलिस पहुंच चुकी है कि आखिर वो घटना कैसे हुई, क्या हुई, और आगे थोड़ी सी अगर कोई कड़ी बची है तो वो कड़ी भी जल्दी ही आपकी स्क्रीन पर आपको दिखा दी जाएगी और आप किसी न किसी जगह जरूर देखेंगे। हमारा काम है कि हम एनालिसिस करें, हम उस चीज़ को विश्लेषण करके बताएं जो चीज़ आप पूरा दिन आपकी स्क्रीन पर अलग-अलग तरह की चीज़ें देखते हैं, उन सब का निचोड़ एक ही वीडियो में आपको मिले, इसलिए आप हमारे वीडियो देखने आते हैं, ये हमें खुशी की बात है और हमारा दायित्व और जिम्मेदारी बनती है कि आपको वो पूरे दस दिन का निचोड़, पूरे दस दिन का हो या एक घंटे का हो, पूरा निचोड़ आपको कम समय के अंदर बताएं। अब आपके स्क्रीन पर एक फोटो चल रही है। ये फोटो हमें किसी चैनल पर मिली, सात महीने पहले अपलोड की हुई वो चीजें। हमने इस चीजों को सुना, आपने ठीक पहचाना। जो फोटो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं वो फोटो रविंद्र सिंह भाटी भाषण दे रहे हैं, मंच सजा हुआ है और आगे हजारों की संख्या में पब्लिक बैठी हुई है। ये उन लोगों के लिए है जो लोग एक तरफा समाचार देखना पसंद करते हैं, ये उन लोगों के लिए है। ये जागरण का कार्यक्रम था। जागरण के कार्यक्रम में रविंद्र सिंह भाटी रात को दो बजे पहुंचते हैं। जयपुर की तरफ से वो सीधा अपना काफिला उस जगह लेके आते हैं जिस जगह जागरण थी। अब ये बालोतरा का वीडियो हो सकता है, शिव का हो सकता है, शिव का तो नहीं था, बालोतरा या बायतू, इन दो जगहों में से ये वीडियो हो सकता है। जब हमने पूरा वीडियो देखा तो आपको जानकर के हैरानी होगी कि जो अभी लोकसभा में जो आमने सामने हैं, जो एक दूसरे पर कटाक्ष कर रहे हैं, रविंद्र सिंह भाटी ने एक बार भी कटाक्ष नहीं किया, ये ध्यान रखिएगा। यही वजह है कि निर्दलीय उम्मीदवार को बहुत से लोग दिखा रहे हैं कि एक कैसा, एक ऐसा लड़ाका जो किसी सिंबल के बिना ही लड़ रहा है और वो किसी पर आरोप प्रत्यारोप भी नहीं लगा रहा है। मीडियाकर्मी चला करके उनसे पूछ रहे हैं, वो नाम उनकी जुबान से उगलवाना चाहते हैं जो नाम रविंद्र सिंह भाटी नहीं निकालना चाहते, लेकिन फिर भी वो उन चीजों से भली भांति बच रहे हैं। अब मैं आपको बता दूं कि जो फोटो आपकी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रही थी वो फोटो रविंद्र सिंह भाटी की है। एक ऐसा जागरण जिस जागरण के अंदर छत्तीसों कौम के लोग मौजूद हैं और ये कार्यक्रम जिसका आयोजक है उस आयोजक का नाम सुनकर के आप हैरानी में पड़ जाएंगे। ये आयोजक Congress प्रत्याशी लोकसभा Umedaram Beniwal का है। जी हां, आपने ठीक सुना, Umedaram Beniwal इस कार्यक्रम के आयोजक हैं और वो भी इस कार्यक्रम के इसी मंच के एक बगल में बैठे हुए हैं और रविंद्र सिंह भाटी के हाथ में माइक है और रविंद्र सिंह भाटी छह या सात मिनट लोगों को संबोधित कर रहे हैं।
संबोधित करने की उस कड़ी में क्या निकल के सामने आ रहा है ये भी हम आपको बताएंगे। और मैंने जब सुना उस पूरे संबोधन में तो कम से कम रविंद्र सिंह भाटी ने पांच बार Umedaram Beniwal का नाम लिया और कहा कि Umedaram Beniwal सच्चे लीडर हैं, अच्छे लीडर हैं और इतना सादगीपूर्ण लीडर मैंने मेरी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा। ये शब्द रविंद्र सिंह भाटी के Umedaram Beniwal के लिए है और ये कार्यक्रम भी Umedaram Beniwal का ही है। Umedaram Beniwal ने कम से कम दो बार फोन किया रविंद्र सिंह भाटी को। रविंद्र सिंह भाटी पूर्णतः व्यस्त थे, लेकिन रविंद्र सिंह भाटी के मुंह से ये बात सुनने को मिली इसी मंच पर कि जब भाई साहब का कॉल आया, भाई साहब कौन यहां पर डिटेन कीजिएगा आप, Umedaram Beniwal की यहां बात हो रही है। रविंद्र सिंह भाटी कह रहे हैं कि जब भाई साहब का कॉल आया, दो बार कॉल आया, तो मैं चाहता तो मना कर सकता था क्योंकि मैं जयपुर था और मेरा शेड्यूल इतना बिजी था कि मैं बिल्कुल भी वहां नहीं पहुंच पाता जहां आप मुझे इतनी जनसंख्या के अंदर मुझे देखने की कोशिश कर रहे हैं और दो बजे तक मेरा आपने वेट किया, इसके लिए धन्यवाद। लेकिन Umedaram Beniwal ने जैसे ही मेरे को दो बार फोन किया, वो इतने आतुर थे मुझे बुलाने के लिए, उनकी वाणी इतनी सादगीपूर्ण थी, उनकी वाणी में इतना तेज था, इतना प्यार था, इतनी मोहब्बत थी कि मैं रविंद्र सिंह भाटी अपने आप को इस कार्यक्रम में, इस भजन संध्या में आने को खुद को रोक नहीं पाया और मेरे पैर थिरकते हुए रात को दो बजे इस मंच तक पहुंचे। ये शब्द रविंद्र सिंह भाटी के थे। अब आप जो एक तरफा जो समाचार देखना पसंद करते हैं, सरल शब्दों में आपको कहूं, जो लोग रविंद्र सिंह भाटी को देखना पसंद नहीं करते हैं, जो लोग रविंद्र सिंह भाटी के नाम से चिड़चिड़ापन स्वभाव का उग्र होना पाया जाता है जिनके स्वभाव में, जो लोग रविंद्र सिंह भाटी की पिक्चर ही नहीं देखना चाहते, रविंद्र सिंह भाटी की फोटो ही नहीं देखना चाहते, उन लोगों के लिए यह है कि वो लोग ऐसे हैं जो लोग सात महीने पहले आपके ही नेता बुलाते हैं उनको और आपके ही नेता के कहने पर रविंद्र सिंह भाटी बिना सोचे समझे आते हैं और जबकि निर्दलीय की वो हुंकार भर चुके थे और रविंद्र सिंह भाटी को पता था कि ये आरएलपी का लीडर है और उस वक्त चर्चाएं चल रही थी कि Umedaram Beniwal Congress का हिस्सा हो सकते हैं और आने वाले समय में Congress का प्रत्याशी Loksabha के अंदर बन सकते हैं। और रविंद्र सिंह भाटी को यह भी पता था कि विधानसभा के अंदर क्या खेल रहने वाला है। इन सबसे परिचित और अपरिचित होकर के रविंद्र सिंह भाटी बिना किसी भेद के Congress भाजपा किए हुए वहां पहुंचते हैं। ऐसे लोगों को आज ये खबर जरूर देखनी चाहिए और आपको भी उन लोगों तक इस खबर का लिंक भेजना चाहिए जो रविंद्र सिंह भाटी को देखना नहीं चाहते हैं।
माना कि आपकी पार्टियां अपने अपने एजेंडे लेकर के चल रहे हैं, लेकिन आपके ही क्षेत्र में रविंद्र सिंह भाटी भी तो किसी निर्दलीय सिंबल पर लड़ रहा है चुनाव। तो इस बात का विश्लेषण कौन करेगा कि रविंद्र सिंह भाटी को हमेशा गलत ठहरा देना, हमेशा कटघरे में खड़ा कर देना, ये कब तक जायज रहा, रहेगा? सारी चीजें देखना जायज है, सब चीजें जायज है। क्या आपको लगता है कि रविंद्र सिंह भाटी इस मैदान में उतर करके रविंद्र सिंह भाटी ने भयंकर भारी गलती कर दी है? बालोतरा में जो हुआ, 700 से ज्यादा लोगों पर मामला दर्ज हुआ, आज से पहले कभी हुआ बाड़मेर में? इतिहास गवाह है कि ऐसा कभी नहीं हुआ। तोड़ने और रोकने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वहीं प्रशासन का धन्यवाद कि प्रशासन रविंद्र सिंह भाटी की उन भावनाओं को समझता है कि वो किसी के दबाव में नहीं आकर के कम से कम सुरक्षा मुहैया कराने का एक जबरदस्त काम किया है प्रशासन ने। कल को ये चीज तो इतिहास में रहे कि एक ऐसा लड़का था जिस लड़के की निगरानी और सुरक्षा के लिए यहां के प्रशासन ने एडी से लेकर के चोटी तक जोर लगा दिया। तो प्रशासन बिना भेदभाव के काम करता है, लेकिन कई बार प्रशासन भी दबाव में काम करता है। ये बात जग जाहिर है, ये बातें किसी से नहीं छुपी हुई। तो इन सब चीज़ों का विश्लेषण हम पहले कर चुके हैं, लेकिन आज इस तस्वीर का विश्लेषण करना जरूरी था। जो लोग रविंद्र सिंह भाटी को नहीं देखना चाहते उन लोगों को दिखाना जरूरी था कि जो आप समझते हैं वो तस्वीरें एक्चुअल में हकीकत में है ही नहीं। जो चीज आप समझना चाहते हैं वो चीजें आपको मिलती है, क्योंकि आप एक ही तरह की सामग्री को सर्च करते हैं और वैसी ही सामग्री आपके मस्तिष्क में बनी हुई है। इसलिए सारे पहलू आप अगर देखेंगे तो रविंद्र सिंह भाटी वो लड़का, वो नेता है जो नेता किसी से भी ईर्ष्या जलन नहीं रखता है। यहां पर रविंद्र सिंह भाटी ने सीधा कहा कि ऐसा नेता जो मन का साफ है, जिसका बोलने का सादगीपूर्ण मतलब व्यवहार, ऐसा नेता रविंद्र सिंह भाटी ने कहा कि मैंने मेरी लाइफ में नहीं देखा। तो यहां पर वो प्रशंसा भी करते हैं और Umedaram Beniwal वाकई में बहुत ही अच्छे लीडर है, बहुत ही अच्छे नेता है। उनका व्यक्तित्व ही निखरता जाता है। जब वो किसी से बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि वो बात करते ही जाए। ये Umedaram Beniwal की एक खास बात है। लेकिन आप दूसरे नेता को गलत ठहरा देना ये जरा सा भी गलत होता है, लेकिन हम होने नहीं देंगे क्योंकि हम यहां पर विश्लेषण करते ही रहेंगे। बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। हो सके तो उन लोगों तक शेयर जरूर कीजिएगा जिन लोगों के मस्तिष्क में रविंद्र सिंह भाटी एक कायराना हरकत करते हैं, ऐसा लग रहा है कि रविंद्र सिंह भाटी गलत कर रहा है, उन लोगों को जरूर भेजें। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।